रामपाल का लठ मार कावान बुराई है हमारे रिया में इसको मिटाना चीए क्या ना में सरा जैकी संदासभगी जी असे हो गाउं बराना जिला जजरा रियाना संत्रामपाल जी के विशे में क्या कहना चाहोगे सर जी संत्रामपाल जी महाराज के विशे में मैं क्या करना चाहूं मैं एक बहुत बुरा इनसान था जो मैं आरिये समाजियों के बैकावे में आकर गुरु जी को बहुत अच्छा बुरा बोलता था और जो 2013 में जो कांड हुआ था बरवाड़ा किया था कि वहीं चलो रामपाल का लठ मारगावांगी वह inhib Tak कीव वह जो है और मैं भी जो समय से सुनता था और यहीं समय से पर्चे भी बाठते थे उस्वेस सुनता था भी वहां पे बहुत गलत काम होता है बहुत है मतलब जो है बहुत बहुत कर property किसे यूज किया जाता है तो मैं सोचा सर जी मगा भई यह तो एक बुराई है हमारे एरिया में इसको मिटाना चाहिए देखो बगजी मैं अपनी ओर से अपनी ओर से ठीक था कि यहां पर इतना गलत काम जो हो रहा है तो समाज का साथ देना जुरूरी है और यह बुराई यहां से खतम करनी है तो बगजी मैं हम वहां से चले गाउं से पूरा गाउं टोल बजाता हुआ चला और हम सब से आगे थे और डिकल में से यह भी बोलते ज जा रहे थे और तो गो और ते निकल निकल क्या रही थी देखने के लिए क्या हो रहा क्या हो रहा तो अकीकत में यह बोल रहे थे के भी अपने काम न समाल लियो हमारा नी बता कि हम वापसी आओं के नहीं आओं मतलब मरने के लिए तयार थे बिलकुल जान देने के लिए त आमपाल को अटाना है चाए जान जाओ चाए कुछ भी हो तो बगजी डिकल में जा लिए जब कुछ डिकल वासी भी हमारे साथ हो लिए जथे में कि चलो बई जब बरानाई पूरा उठका आगा तुम पीछे क्यों रहो तो उदर से गोच्छी गाओं के उठका आगे तो बग पढ़े आला कि हम ने कैसी का आथ ने लगाने पाएक किर स सपषजीस कंसा कर देंगे और भगतों को देख ही रहे थे हम दूर से को जो हमारे साथ थे बंदे हमारे बिल्किल लेटिव जो साथ में गई हुए थे उन्हें उसको पीट दिया कि अब ये रमपाल का चेला थ्यागा एक मारो इसका मारो तो पीट दिया बगजी अलागी वह बहुत अच्छा लड़का नेचर का फेर मेरे दुख साविया में का यार लड़का तो शीदा था गलत पीट दिया महा कुछ भी था यार अब था था अपने गाउं का ही तो फोगजी फेर मनने मैं 2014 मैं गोरडगाउं में पुस्तक सेवा वरी थी 2013 की बात साइथ 2013 गोरडगाउं में पुस्तक सेवा रही थी तो ग्यान गंगां पुस्तक ले कर गुम रहे थे वकजी मन सोचे अब यह ले-ले 10 एन 형प यह किता है कितनी मोटी किताब देन लाग रहे मन भगजी वह आनका उस परद को नेपडने पाया बिल्कुल भी नीप उठाने का टाइम ही लगया फिर बगजी मने नई डिश लगवाई थी फिरी वाली और टीवी तबी लेका था तब तक निए था तो मने चैनल बढ़ रहा था खाना खाते खाते चैनल बदलते मेरे मामा का लड़का भी मेरे साथ संधीब नाम उसका चैनल से बदलते बदलते गुरुजी दीगे तो मने एकदम से गाली दी मगारे यो रामपाल मारे मारे करने की ता गया मगा राकस मगा भाई टीवी फोड़ना पड़ेगा मगा के यह डीज पड़वानी पड़ेगी दूसरी यह लगवानी पड़ेगी सब्सक्राइब करने वाले मुड़ गवार लोग होते हैं और मनना नो सालान मानगा अब ती रहते हो लिया बगजी और कावड भी लिया है मैं तीन कावड भी लेका डाक कावड तो मेरे बगजी एक दा मचंबा हुआ मैं गयार या के बात बर्त करना भी मना मगा कीता है में लेकर रहते हैं फिर गुरुजी ने साथ ही ये बोल दिया किभी सारा समाज सिक्सित है पड़ाने लिख्या है तो में आज तक तो मैं किसी ने गीता है दिखाई ने रिये उसका सारा ले ले तुमें गल्थ पार्ट पड़ा रहे हैं भई मैं निकाता कदे निमानो राम पाल का वहतम ने तम खुद उठागे देखो पड़ा लिखा समाज है और ये दास बताओ गार तुम खोल के देखो और अपन देखो अगले दिन 8 बज़े चला फिर तीसरे दन और सुननला गा मेरी मा बोली राम पाल बनागा के मा इसा है बुरा इंसान भी कुछ न कुछ न कुछ चीक देज्थ है अलाकि मना अपने आपको बुरा तब तक नी मानना था मां आपको बहुत अच्छा समझ रहा था तो ना आस्टों गुण थे विश्यों कोजभ ले यो तो हमें हो सकता है से कुछ शीखने को मिल जाए तो भगजी मनें अपता सदसंग सद्रागर जी गारे सब्सक्राद गिता देखी परमातमाने चारों वेद सबकुर्ण ऊठाट के दिखा दिया मन अंगा जी मत टेक दिया मगा गुरुजी आते तु मेरा बगवान और मैं तरह बालक दरती दर से उदर हो जागी मैं अब डग मगनी हूँ अचाए कुछ भी हो तो बगजी मैंने दस महिने तक सच्छम सुना गुरुजी का दस महिने के बाद सच्छम बंगी मनहरदास लगा याशरम में परमातमा निकालने का टाइम दो उसी दोरान मेरे को गुरुजी ने एक प्राइविट नोकरी भी दिलवा दी थी और आज सरकारी साइद कम पड़ जाएगी उसके बराबर परमातमा निकालने करीब लगा हुए तब से तो बगजी मालेक ने चीज़ बता याप आरसमाजी थे कटरार समाजी थे आपने करों था अशरम पे करमण करने भी गए थे याप फिर ऐसा क्या आपको बैक आया गया था और शमाज की दुआरा क्या फैलकों का आज भी लोग ब्रमेत हैं तो किन बातों को लेके ब्रमेत हैं संतरामपाल जी के लेके बगजी देखो हमारे अरिया में एक बात चली हूई है कि वहां पे जो है बैस ने परशाद खाया और भैस आशरम में बागई कि कोई लेडिज आशरम में गई हूई थी तो उदर उस ने परशाद को तो खाया नी बैस को डाल दिया बैस बागई जिक स्ऐसा कोई रहें निया को आज भी कहा भी इंड गाटी डीकलнул शात खिवे है वहां तो जेवर मिले हैं वरतों के हैं अखबारों में भी देखा था कि वह आप तो इतनी बोरी जो हमंगल सूतर मिले हैं और यह मिला रही है वो मिला मतलब बहुत अच्छे से अच्छा इंसान अगर उस बात को सुन लेना तो वह उनके बैकावे में आहे हुआ ही था लेक को दर्सन दिये परमातमाने और बोला बिटा कल आजा नाम लेने के लिए तो मेरी एकदम से आख खुल गई मगा यार कल तो दिल्ली का चक्कर है गाटी लेके जानी है सुबह सुबह है और मगा दो पहर को दो तीन बजे आ जागा और बरवाला दूर है यहां से कैसे जा जा कोई बता नहीं कोई बात नहीं बेटा यह सारा समाजी ऐसा है नाम ले और परमातमा की दया से मोज कर तेरा कोई कुछ नहीं कर सकता अ कुछ नहीं है बुट talked